श्रीलंका वर्सेस नीदरलैंड के बीच में ये जो ICC T twenty world cup के वार्म अप मैचेस चल रहे हैं, यानी अभ्यास मैचेस चल रहे हैं, उसका जो मैच है श्रीलंका वर्सेस नीदरलैंड, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। किस तरीके से किन प्लेयर्स की क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेस है, ये पिच कैसा बिहेव कर सकती है, सारी चीज़ें जब आपको पता रहेंगी तो आप खुद से अपनी एक अच्छी टीम बना सकते हो। अब बात आती है कि वार्म अप मैचेस क्या होते हैं। तो इन शॉर्ट अगर मैं आपको बताऊं तो वार्म अप मैचेस वो होते हैं कि जिसमें प्लेइंग इलेवन बहुत कम टीम अनाउंस करती है, मतलब नहीं करती है मैक्सिमम टीम्स। पूरे पंद्रह मेंबर के स्क्वाड जो है वो खेलते हैं, कभी भी कोई बैटिंग करने आ जाता है, कभी भी कोई बॉलिंग करने आ जाता है। पंद्रह मेंबर का स्क्वाड खेलता है, वो टीम के मैनेजमेंट पे डिसाइड करता है वो कब किसको भेज दें। तो ये चीज़ें होती है अभ्यास मैचेस, इसलिए स्मॉल लीग के लिए तो उतने अच्छे नहीं होते, ग्रैंड लीग के लिए अच्छे होते हैं। तो मैं आपको ग्रैंड लीग के लिए भी अच्छे नहीं होते, लेकिन मैं आपको हर एक प्लेयर के बारे में बता दूंगा ताकि आप ग्रैंड लीग खेलोगे तो आपका जो है हो सकता है आपको अच्छी खासी नॉलेज है तो आपका रैंक अच्छा आ जाए। अब मैंने एक मैच था कनाडा वर्सेस नेपाल, वो, वो वाला मैच कवर किया था। तो आप लोगों ने बोला था कि भाई सारे मैचेस जो तो कवर करना तो मुश्किल है, एक दिन में तीन तीन चार चार मैचेस है, लेकिन जो मेन मैचेस है एटलीस्ट उसको कवर करो। तो मैंने वही सोचा है कि चलो ठीक है कवर करेंगे, आपको हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल जानकारी दी जाएगी ताकि आप लोग खुद से अपनी टीम बना पाओ, ठीक है। तो उसके लिए देखो बहुत सारा मेहनत लगता है हर एक प्लेयर का डेटा निकालना। प्लीज़ एक लाइक से स्टार्ट करना तो मेरा भी मोटिवेशन बढ़ेगा, ठीक है। अब ये जो मैच है वो लॉन्डर हिल के ग्राउंड पर खेला जाएगा, रीजनल पार्क। चालीस परसेंट चांसेस है रेन के, तो हो सकता है ये मैच हो भी ना, रात आठ बजे ये मैच स्टार्ट होगा। अब लॉन्डर हिल का ग्राउंड होता कैसा है इन शॉर्ट में अगर आपको बताऊँ ना तो ये विकेट बल्लेबाजों को थोड़ा फेवर करता है। अब देखो कैसे पंद्रह टी ट्वेंटी इंटरनेशनल यहाँ मैचेस खेले गए, एक सौ सड़सठ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है, इसमें भी तीन बार एक सौ नब्बे के अबव स्कोर गया और छः बार एक सौ सत्तर से वन एटी नाइन के बीच में। तो मैक्सिमम टाइम यानी नौ बार यहाँ पे वन सेवेंटी के अबव स्कोर गया है। डोमेस्टिक के यहाँ तेरह मुकाबले खेले गए, वहाँ पे एक सौ तिरसठ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी पाँच बार वन सेवेंटी के अबव स्कोर गया। इसके अलावा यहाँ पर आओ, ये रिसेंट मैचेज है कुछ यहाँ पर जो खेले गए थे दो हज़ार इक्कीस और तेईस, इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ यहाँ एक सौ पैंसठ, वेस्ट इंडीज़ ने इजी चेस कर लिया, यहाँ एक सौ अठहत्तर, इंडिया ने इजी चेस कर लिया, यहाँ एक सौ अट्ठासी, यहाँ पर एक सौ इक्यानवे और यहाँ पर एक सौ अट्ठासी। तो मोस्ट ऑफ the matches में एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी रन बने हैं ईजिली। तो आप ये मान के चलो रन बनते हैं। प्लस यहाँ पर आप देखोगे तो अट्ठाईस विकेट स्पिनर जो ये पाँच मैच हमने देखे, चौंतीस विकेट पेसर्स और चौंतीस में से तेईस विकेट फर्स्ट इनिंग में पेसर्स को और स्पिनर्स को अट्ठाईस में से सत्रह सेकंड इनिंग में, यानी स्पिनर्स को जो है सेकंड इनिंग में और पेसर्स को फर्स्ट इनिंग में, स्पेशली इनिशियल फेज में थोड़ा मूवमेंट मिलता है। तो ये उस टाइप की विकेट है। ओवरऑल बैटर्स को फेवर करता है। और बॉलिंग से अगर हम बात करें तो फर्स्ट इनिंग में इनिशियल फेज में पेसर्स को एंड जैसे जैसे गेम प्रोग्रेस ऑन होता है थोड़ा स्पिनर्स गेम में आते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये इनके बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है। जैसे श्रीलंका की टीम है, कौन राइट हैंडर है, कौन लेफ्ट हैंडर है, कौन ऑफ ब्रेक स्पिनर, कौन लेग ब्रेक स्पिनर, ये यहाँ पे आप देख सकते हो। लेकिन देखो अब ना इन सब चीज़ों का उतना मतलब इस मैच में रहता नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कि वार्म अप मैचेस में मतलब ये कैसे होता है। इलेवन मेंबर की टीम अनाउंस नहीं होती है। इसमें क्या होता है कि जो पंद्रह मेंबर इनके स्क्वाड में वो अनाउंस होते हैं, ठीक है। और अगर इनकी टीम पहले बैटिंग कर रही है तो मान लो दसवीं सना सनाका तक इनकी बैटिंग ख़त्म हो गई, इनको और बैटर्स की ज़रूरत है, तो जो बचे हुए नीचे चार प्लेयर्स हैं ना ये बॉलर्स हैं बट इनका तो पंद्रह मेंबर का स्क्वाड है, तो अलग से जो चार मेंबर जो हैं स्क्वाड में उनमें जो बैटर होगा उनको भेजा जाएगा बैटर्स को, ठीक है। अब इनकी टीम बॉलिंग करने आई, मान लो इनमें से कोई एक बहुत महंगा साबित हो गया तो इनको सबको ट्राई करना है, तो पंद्रह मेंबर के जो भी स्क्वाड में बॉलर्स रहेंगे उनको ये लोग ट्राई करेंगे। तो इसमें ये नहीं पता चलेगा कि कब किसको कितना ओवर मिलेगा और कब कौन बैटिंग करने आ जाएगा। प्लस कुछ कुछ मेन बल्लेबाज का ना ये बैटिंग भी डिमोट कर देते हैं चांस देने के लिए सबको। तो कुल मिला के ये एक एक्सपेरिमेंटल मैचेज होते हैं। तो इन मैचेज में ना आप लोग इसलिए स्मॉल लीग में देखो कुछ प्रेडिक्ट कर नहीं पाओगे, तो ये बहुत रिस्की मैचेज होते हैं स्मॉल लीग में। तो कोशिश करो ग्रैंड लीग खेलो फन के लिए, एंटरटेनमेंट पर्पस, क्योंकि मैंने कनाडा वर्सेस नेपाल वाला जो कवर किया था उसमें आप लोगों ने बहुत डिमांड किया था कि भाई एटलीस्ट वैसे मैचेस तो कवर कीजिए जो कि थोड़े पॉपुलर हैं वार्म अप मैचेस, तो मैंने कवर करने की कोशिश की है। अगर आपको ये चीज़ें पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बहुत एफर्ट लगता है, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं श्रीलंका टीम की डिटेल में। वैसे तो ये इनके ग्यारह प्लेयर के स्टैट्स है, मैं अभी स्टैट्स नहीं है, रिसेंट फॉर्म है, मैं भी आपको सबका दिखा दूंगा रिसेंट फॉर्म। पहले अगर आप देखो जैसे इनका इलेवन प्लेयर का, हाँ मैं इस मैच में तभी खेलूँगा जब इनका प्लेइंग इलेवन अनाउंस हो जाएगा। देखो अगर प्लेइंग इलेवन अनाउंस नहीं होता है, पंद्रह मेंबर का स्क्वाड अनाउंस होता है तो उसमें खेलने का कोई मतलब नहीं है। फिर आप लोग ग्रैंड लीग खेलो, हाँ उसके लिए अगर कोई इन्फॉर्मेशन लगेगी तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, अगर ग्यारह मेंबर का प्लेइंग इलेवन अनाउंस हो जाता है फिर उससे अच्छी बात तो क्या ही है। तो ये देखो वैसे इनके ये ग्यारह प्लेयर्स हैं जिसमें से कुशल मेंडिस, पथुम निशंका, सी एस लंका, हसरंगा, मैथ्यूज, मधुन शंकर, पथिराना और नुवन तुषारा, ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। फॉर्म देखोगे तो मेंडिस का फॉर्म अच्छा है, पी निशंका का फॉर्म अच्छा है, समरा विक्रमा का फॉर्म अच्छा नहीं, असलंका का फॉर्म अच्छा है फिर भी हसरंका का भी अच्छा है, मैथ्यूज़ का भी फॉर्म काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे दो दो विकेट निकाला हुआ है, रन भी बनाए। दसुन सनाका की फॉर्म ये दो मैच में अच्छा है स्पेशली। व्यासकंद का फॉर्म अच्छा नहीं, आईपीएल में इन्होंने विकेट नहीं निकाले ज़्यादा। मधुन शंका की फॉर्म उतना अच्छा नहीं, एक एक विकेट निकाला है। पथिराना का अच्छा फॉर्म है, तुषारा का फॉर्म अच्छा है, ये चेन्नई के लिए खेल गया है या मुंबई के लिए काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो ये इनके टीम के आ, मतलब रिसेंट फॉर्म थे, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स थे। हालांकि ये अब कौन पावर प्ले में बॉलिंग करेगा कौन डेथ में, ये उतना इंपॉर्टेंट रहता नहीं है इस मैच में, क्योंकि ये किसी को भी लेके आ जाते हैं। बट फिर भी डेथ के इनके बॉलर पथिराना, मदन शंकर और हसरंगा मोस्ट प्रोबेबली रहते हैं, ठीक है। कभी कभी ना आपको नुवन तुषारा भी दिख जाएंगे डेथ में। तो ये चार बॉलर्स हैं। इसके अलावा इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देखो। अब देखो इनकी टीम से कुशल मेंडिस का पच्चीस का एवरेज है, एक सौ छत्तीस का स्ट्राइक रेट है। रिसेंट फॉर्म मैंने अभी आपको दिखा दिया, ये एक डोमेस्टिकली तो ये हंड्रेड भी करके आ रहे हैं। समरा विक्रमा का ना फॉर्म अच्छा ना ओवरऑल स्टैट्स अच्छा, तो यहाँ से केवल और केवल कुशल मेंडिस और बैटिंग से इनके पास पथुम निशंका और असलंका। पथुम निशंका का अट्ठाईस का एवरेज है, दस बार पचास है। असलंका का एक सौ छब्बीस का स्ट्राइक रेट, पच्चीस का एवरेज है, थोड़ा सा ये बॉलिंग भी डाल लेते हैं। तो ये दोनों का अच्छा स्टैट्स है और ये दोनों इंपॉर्टेंट बैट्समैन है अपनी टीम के। बाकी दसुन सना का ऑलराउंडर है, ये थोड़ा बॉलिंग भी डालते हैं, उनचास मैच में इकतीस विकेट भी है, इक्कीस की एवरेज से रन किए। कामिंदु मेंडिस और छब्बीस का एवरेज है और एक सौ छत्तीस का स्ट्राइक रेट, रिसेंट फॉर्म में एक बयासी का स्कोर है। और बॉलिंग इंटरनेशनली डाली है बट कुछ खास नहीं कर पाए। राजा पक्सा खेलते तो चौबीस का एवरेज है, एक सौ चौंतीस का स्ट्राइक रेट। लियाना के उतना अच्छा टी ट्वेंटी में स्टैट्स नहीं रखते हैं बट डोमेस्टिकली उन्होंने बीस की एवरेज से रन बनाए हैं और सैंतीस इनिंग में बत्तीस विकेट भी निकाले हैं।
तो ये कुछ प्लेयर्स है बैट्समैन सेक्शन के। अब इनमें से अगर कोई खेलता है तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी बैटिंग से इनके पास पथुम निशंका और सी एस लंका दो इनके मेन प्लेयर। अब बात करते हैं ऑलराउंडर से, तो ऑलराउंडर से इनके पास रहेंगे वनिंदु हसरंगा, एंजेलो मैथ्यूज और वेलालेगे, जिसमें से वनिंदु हसरंगा इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर, तिरसठ इनिंग में 104 विकेट है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है। एंजेलो मैथ्यूज का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, रिसेंटली इन्होंने बॉलिंग भी डाली है और विकेट्स भी निकाले, अट्ठाईस के एवरेज से रन भी किए हैं। धनंजय डिसिल्वा का स्टैट्स उतना अच्छा नहीं है, बट एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, सजे हुए खिलाड़ी हैं, जो कि अपनी टीम के लिए एक स्टेबिलिटी, माइंड स्टेबिलिटी जो है इनका बहुत स्थिरता से काम करता है, स्थिरता से ये बैटिंग करते हैं। तो 21 का एवरेज है, 24 इनिंग में 15 विकेट भी है। वेलालेगे 16 का एवरेज है, लेकिन इकतीस इनिंग में 34 विकेट है। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, तो थोड़ा सा ध्यान रखना इनके ऊपर, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो बॉलिंग सेक्शन से पथिराना, मदुन शंकर, नुवन तुषारा और डी चमीरा, ये इनके प्रॉपर गेंदबाज हैं, चार जिनका स्टैट्स अच्छा और चारों ही तेज गेंदबाज हैं। जिसमें से देखो डी चमीरा पचपन इनिंग में पचपन विकेट है, नुवन तुषारा आठ इनिंग में ग्यारह विकेट है, मदुन शंकर चौदह इनिंग में चौदह विकेट है, पथिराना छः इनिंग में ग्यारह विकेट है। बाकी एम तीक्षणा छियालीस इनिंग में चौवालीस विकेट है, असिता फर्नांडो तीन इनिंग में दो विकेट है, व्यास कांत एक इनिंग में एक विकेट। डोमेस्टिकली ये फॉर्म है इनका और डोमेस्टिकली छत्तीस इनिंग में तैंतालीस विकेट है। तो ये इनके बॉलर सेक्शन का स्टैट्स हो गया, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करते हैं टेलीग्राम से, अगर आप नहीं जुड़े तो जुड़ जाओ, क्योंकि मान लो अगर आफ्टर टॉस के बाद की कोई अपडेट आती है तो मैं वही दूंगा, और अगर प्लेइंग इलेवन अनाउंस हो जाता है तो मैं इसमें खेलूंगा भी, फिर मैं आपको अपनी टीम भी शेयर करूंगा। लेकिन आप कोशिश करो खुद की टीम बनाओ, वीडियो में आपको हर एक प्लेयर की इन्फो दी जा रही है। मैं इसलिए अभी ड्रीम इलेवन की टीम इस वीडियो में नहीं दिखा रहा हूँ ना, मैं ड्रीम इलेवन का ऐप ही नहीं खोल रहा हूँ अभी, क्योंकि अभी देखो यार ये मैचेस उतने अच्छे नहीं हैं स्मॉल लीग के लिए, बस आप लोग के डिमांड पर मैं कवर कर रहा हूँ, ठीक है। आ, हर एक प्लेयर की इन्फॉर्मेशन तो मैं दे ही दे रहा हूँ, ताकि आप लोग खुद से अगर टीम बनाओ तो अच्छी टीम बने आपकी। नीदरलैंड की प्लेइंग इलेवन देखो, वैसे तो प्लेइंग इलेवन अनाउंस होता नहीं है, बट मैं फिर भी दिखा दे रहा हूँ। इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है Max O'Dowd, Levitt, Engelbrecht, Bas de Leede, Logan van Beek, मिकरिन और किंगमा। अगर आप देखोगे तो मैक्स ओडाउड का फॉर्म अच्छा है, इन दो पारियों में इन्होंने स्ट्रगल किया है थोड़ा। एम लेवाइट का फॉर्म भी अच्छा है, फोर्टी थर्टी, यहाँ पे फिफ्टी फोर। एंगल ब्रेक्ट लास्ट दो मैचेस में फ्लॉप रहे हैं, ज़्यादा मौके ही नहीं दिए गए, फ्लॉप क्या रहे हैं। बस द लीडे ने अच्छा किया है, स्कॉट एडवर्ड्स फ्लॉप रहे हैं, निदा मनूरी ने कुछ खास नहीं किया। यहाँ पर लोगन वैनविक ने अच्छा किया, तीन विकेट तीन विकेट दो विकेट। टिम प्रिंगल ने एक मैच में अच्छा किया, बाकी दो मैच में ये फ्लॉप रहे हैं। आर्यन दत्त ने कुछ खास नहीं किया, मिकरीन ने अच्छा किया, किंगमा ने अच्छा किया हुआ, छः विकेट है पाँच मैच में और तीन मैच में पाँच विकेट मिकरीन के, ठीक है। तो ये इनकी टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स थे रिसेंट फॉर्म। अब इनकी टीम के भी डिटेल में स्टैट्स देखते हैं। अगर इनकी टीम के डेथ बॉलर्स देखोगे तो लोगन वेनविक, मिकरीन और किंगमा है। अगर हम बात करें इनकी टीम के स्टैट्स की तो स्कॉट एडवर्ड्स का उतना अच्छा स्टैट्स नहीं है। बैटिंग से इनके पास केवल मैक्स ओडाउड और एम लेवाइट है जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं। मैक्स ओडाउड तीस का एवरेज है, एक सौ इक्कीस की स्ट्राइक रेट है, एक बार हंड्रेड भी है। और वहीं एम लेवाइट की चौवालीस की एवरेज है, एक सौ सत्तावन का स्ट्राइक रेट है, नौ मैच की तीन इनिंग में दो विकेट भी है, रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है। बाकी विक्रमजीत सिंह तेरह का एवरेज है, बारह का एवरेज नीता मनुरू का, बरेसी का बाईस का एवरेज है, उतना अच्छा नहीं है, ठीक है।
ऐसे अगर हम इनके ऑलराउंडर की बात करें तो बस the lead इनके बेस्ट ऑलराउंडर एक सौ तीस का मतलब सॉरी इकतीस का एवरेज, एक सौ छः का स्ट्राइक रेट, चौबीस इनिंग में तीस विकेट। लॉगन वैन वीक सतहत्तर का स्ट्राइक रेट है, लेकिन पच्चीस इनिंग में उनतीस विकेट है। एंगल ब्रेक्ट वैसे तो अच्छे ऑलराउंडर है, बट बॉलिंग मिलती नहीं है इनको। अभी लास्ट के जो इनका मैच हो रहा था, I think Ireland से हो रहा था, उसमें इनको आयरलैंड और स्कॉटलैंड से उसमें इनको बॉलिंग नहीं दी गई क्योंकि लेफ्ट हैंडर नहीं थे। लेकिन अगर सामने लेफ्ट हैंडर रहेंगे तो ये बॉलिंग डालेंगे, वन डाउन आते हैं, अच्छे बल्लेबाज हैं। छत्तीस का एवरेज है और आठ मैच में पाँच विकेट है, पाँच इनिंग में पाँच विकेट है, ठीक है। लेकिन वही है कि इनको ज़्यादा मौके मिले नहीं है, तो ये भी एक रीज़न है कि इनका उतना अच्छा परफॉर्मेंस ना दिखने का। लेकिन डोमेस्टिकली देखोगे तो छब्बीस का एवरेज है और अड़तीस इनिंग में छत्तीस विकेट भी है। इसके अलावा इनके बॉलिंग सेक्शन से पीवी मैकरीन और वी किंगमा, पीवी मैकरीन उनसठ इनिंग में उनहत्तर विकेट और वी किंगमा अठारह इनिंग में बीस विकेट। बाकी नीचे टीम प्रिंगल का सोलह इनिंग में ग्यारह विकेट तो है, और बाकी रन्स भी बना लेते हैं। तो यहाँ से वी किंगमा, पीवी मैकरीन, यहाँ से बस the leader Logan van Beek और यहाँ से मैक्स ओ'डाउड और एम लेवाइट। तो ये इनके बैटर सेक्शन से स्टैट्स अच्छे खिलाड़ी हैं। बस the leader Logan van Beek allrounder section से, बॉलिंग से पीवी मैकरीन और वी किंगमा। तो ये छः खिलाड़ियों में से आप अपने प्लेयर चुन सकते हो। मैक्सिमम टाइम ये छः खिलाड़ियों ही परफॉर्म करके देते हैं। बाकी अब हम बात करें तो इन दोनों टीमों के बीच में ओवरऑल तीन बार मुकाबला हुआ है और वो श्रीलंका ने तीन बार जीता है। थोड़ा हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करते हैं। जैसे श्रीलंका की टीम है अगेंस्ट नीदरलैंड और ये इस वेन्यू पर, तो अगेंस्ट नीदरलैंड एक मैच खेले कुशल मेंडिस सेवेंटी नाइन किया है, पिनिशंका के साथ का एवरेज है, दो मैच में चौदह का चौदह रन किया है, उन्नीस का एवरेज असलंका का है और वनिंदु हसंगा दो मैच में छः विकेट है, एंजेलो मैथ्यूज एक मैच में तीन, तीक्षणा दो मैच में चार। एंजेलो मैथ्यूज दो मैच में सत्ताईस के एवरेज से रन भी बनाए, दो मैच में दो विकेट भी है इस वेन्यू की बात की। अब ऐसे ही हम बात करें अगर हम यहाँ पर ना, एक सेकेंड, हम बात करते हैं यहाँ पर नीदरलैंड की टीम का। तो नीदरलैंड की टीम ये अगेंस्ट इंग्लैंड लिखा गया मिस्टेकनली, यहाँ पर होना चाहिए। जो सामने वाली टीम है, कौन सी टीम है ये, श्रीलंका, ठीक है। तो ये इंग्लैंड लिखा गया मिस्टेकनली, वो ध्यान मत देना। स्कॉट एडवर्ड्स का पंद्रह का एवरेज है, मैक्स ओ'डाउड का सेवेंटी थ्री का एवरेज है, दो मैच में सेवेंटी थ्री किए हैं। लॉगन वेनविक एक, एक रन किए थे और पीवी मैकरीन दो मैच में तीन विकेट है, बस दी लीडर एक मैच में दो विकेट, सात की एवरेज से रन किए थे। बाकी वेन्यू पे ये लोग खेले नहीं और ये अगेंस्ट इंग्लैंड नहीं है, ये अगेंस्ट श्रीलंका है, मिस्टेकनली वो लिखा गया, तो ध्यान रखना इन लोगों का ये स्टैट्स है, ठीक है। तो उतना अच्छा स्टैट्स आपको दिखेगा नहीं किसी का, किसी किसी का ही दिखेगा। तो आपने दोनों प्लेयर्स के प्लेयर्स के बारे में जाना, स्टैट्स देखे। आप कोशिश ये करो कि देखो अगर प्लेइंग इलेवन अनाउंस हो जाती है तब तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम का, फ्री है बिल्कुल। वहाँ पे हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे ना हर एक खिलाड़ी के जो अगर प्लेइंग इलेवन अनाउंस हो जाता है तो मैं आपको टीम दे दूंगा, लेकिन अगर अनाउंस नहीं होता है ना तो फिर आपको जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिलेगी मैं वो आपको शेयर कर दूंगा, फिर आप खुद से टीम बनाओ, क्योंकि फिर ये स्मॉल लीग के लिए उतना अच्छा मैच नहीं है, तो मेरा सजेशन है कि मत खेलना। लेकिन अगर फिर भी खेलना चाहते हो तो ग्रैंड लीग खेलो और खुद से टीम बनाओ, फन पर्पज़ के लिए खेलो, उतना इन्वेस्ट मत करना, ठीक है। आ, तो टेलीग्राम से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है और इसलिए मैं अभी इस वीडियो में ड्रीम इलेवन का ऐप नहीं खोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे ये बिलीव है कि मैंने आपको हर एक प्लेयर के बारे में जो बताया है स्टैट्स वाइज भी और रिकॉर्ड वाइज और ऐसे भी, तो वो आप खुद से टीम बना सकते हो, ठीक है। बाकी आफ्टर टॉस की अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाना और वीडियो से कुछ सीखा होना तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।